Welcome to the lesson number 11। आज के इस लेसन में हम आगे के टैग्स के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो टैग देखने जा रहे हैं वो है pre tag. Pre tag, pre को हम लोग जो इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होगा वो हमें एंगुलर ब्रैकेट के अंदर प्री लिखना होगा, राइट। प्री टैग हम तब यूज़ करेंगे जब हमें कोई भी text as it is print करना है, हमें कोई फॉर्मेटिंग नहीं देनी है, तो हम प्री टैग यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये कुरियर फॉन्ट लेता है, जो फॉन्ट बाय डिफ़ॉल्ट ये लेता है वो कुरियर है। तो अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड कोई चीज़ अपने वेबसाइट पे, वेब पेज पे डालना है तो वहाँ पर आप प्री टैग यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो अगर मैं यहाँ पर प्री टैग यूज़ करूँ तो सिंपल हमें क्या करना होगा, हमें प्री लिखना होगा और यहाँ पर कोड आ जाएगा और हमें प्री को क्लोज़ करना होगा, राइट। तो एक प्रोग्राम बना करके देखते हैं। तो मैं आ जाता हूँ नोटपैड प्लस प्लस पर और यहाँ पर हम एक न्यू फाइल ले लेते हैं। हमें लैंग्वेज पे चलना होगा, इसको एच टी एम एल कर देते हैं। यहाँ पर हम डॉक टाइप ले लेते हैं, doc type. H T M L tag, फिर हमें लेना है हेड टैग, ठीक है। फिर हमें लेना है टाइटल टैग, ठीक है। यहाँ पर लिख दीजिए प्री टैग, टाइटल टैग में लिख देते हैं प्री टैग। यहाँ पे हेड टैग आ जाएगा और फिर आ जाएगा हमारा बॉडी टैग। और यहाँ पर हम प्री टैग लगाना चाहते हैं तो मैं लिख देता हूँ प्री, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर प्री कुछ टेक्स्ट डाल देता हूँ, text in a pre element, Pre element is displayed in a fixed in a fixed width in a fixed width font fixed width font and it preserves both it preserves both spaces and line breaks and line breaks. मैं यहाँ पर प्री टैग को क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पर मैं बॉडी क्लोज करता हूँ और एच टी एम एल क्लोज करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने प्री टैग यूज़ किया है। प्री टैग में अ, जैसे हमने यहाँ पर मल्टी लाइंस लिखी हैं तो ये एज इट इज़ डिस्प्ले करेगा, लेकिन अगर हम प्री टैग ना लगाएँ तो ये सिंगल लाइन में डिस्प्ले करेगा। ठीक है, तो प्री टैग आप एज इट इज़ जो लिख रहे हो वो एज इट इज़ आपको प्रिंट कर देगा। तो पहले हम इसे सेव करेंगे। मैं यहाँ पर इसको सेव कर लेता हूँ। पहले मैं इसको नाम दे देता हूँ फाइल थ्री। फाइल थ्री हो चुका है, फाइल फोर कर देते हैं और यहाँ पर कर देते हैं ऑल टाइप। ठीक है, और यहाँ पे ये file four dot H T M L कर दीजिए और इसे सेव कर देते हैं। राइट, अब इसे हम रन करेंगे। हमें रन पे जाना है, रन में जाना है, रन पे क्लिक करेंगे, डी ड्राइव पे चलेंगे, Web Designing और फाइल फोर पे डबल क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पर देखिए इसका जो फॉन्ट है वो कुरियर है और जिस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ किया है उसी तरीके से इसने एज इट इज़ यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया है। ठीक है, इसको इसने, अ, एक लाइन में नहीं रखा है। राइट, तो प्री टैग आप तब लगा सकते हैं जब आप एज इट इज़ चीज़ों को एच टी एम एल के अंदर प्रिंट करना चाहते हैं। तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट टैग है। अ, ये तब काम आता है जैसे आपको कोई प्रोग्रामिंग वेब पेज भी समझानी है तो उसमें क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट लाइंस होती हैं, मल्टीपल लाइंस होती हैं, तो आप उसको प्री टैग के अंदर रख सकते हैं और उसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसे आप डिस्प्ले कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, राइट। तो ये तो है प्री टैग के बारे में। अब अगर हमें हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है, तो हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ तक का टैग कॉपी कर लेते हैं और हम लोग चलते हैं न्यू फाइल पे, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज, यहाँ पर एच टी एम एल, इसको यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पर अब हम बात करेंगे एच आर टैग के बारे में, ठीक है। यहाँ पर हम बात करेंगे जो सेकेंड टैग है वो कौन सा टैग है, वो है एच आर टैग, ठीक है। स्मॉल में ही कर लेते हैं एच आर टैग, ठीक है। ये किस लिए यूज़ किया जाता है, used to draw a horizontal line. अगर आपको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है तो आप एच आर टैग यूज़ कर सकते हैं, राइट। ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है जब हमें सेपरेट करना हो एक कंटेंट को दूसरे कंटेंट से, ठीक है, कोई रूलर लगाना हो तो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो बहुत ही सिंपल है, क्या करना है हमें, जैसे सपोज़ यहाँ पर मैं कोई पैराग्राफ ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल रूलर, राइट। और मैं इसके नीचे लगाना चाहता हूँ एक हॉरिजॉन्टल लाइन, तो हमें सिर्फ लिखना है एच आर, यहाँ पर सिर्फ लिखना है एच आर टैग, राइट। फिर उसके बाद में हमें यहाँ पर सपोज एक और लाइन हम लेना चाहते हैं, ठीक है, तो मैं इसी को कॉपी कर लेते हैं हम लोग, और सपोज मैं यहाँ पर ये लेना चाहता हूँ, फिर एक और लेना चाहते हैं हम लोग, ठीक है, और यहाँ पर मैं बॉडी टैग क्लोज कर देता हूँ, यहाँ पर मैं H T M L tag close कर देता हूँ, राइट। मैं तीन हॉरिजॉन्टल लाइंस लेना चाहता हूँ, और इसको हम लोग सेव कर देते हैं फाइल को। इसको हम लोग कर देते हैं file five dot H T M L के नाम से और इसको ऑल टाइप कर देते हैं और सेव कर देते हैं। इसे हम रन करेंगे। हमने Web Designing में रखा है फाइल फाइव के नाम से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ हो गई है, राइट। तो इस तरीके से आप यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं by using H R tag. तो ये बहुत ही सिंपल है और इसे आप सेपरेट करने के लिए अगर एक से ज़्यादा कंटेंट है आपके वेब पेज पर और आप उसे रूलर के थ्रू सेपरेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रूलर लगा सकते हैं। This is very simple. अब मैं यहाँ पर जो आगे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है फॉन्ट कलर के बारे में। तो यहाँ पर मैं न्यू फाइल लेता हूँ, यहाँ पर language H T M L, right. मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ फॉन्ट कलर के बारे में। तो जो हमारा नेक्स्ट टैग है वो है फॉन्ट टैग, राइट। आप ये इससे क्या कर सकते हैं, it is used to modify font. आप इससे फॉन्ट को मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। क्या क्या मॉडिफाई कर सकते हैं, such as size, font size, colour etcetera, right. तो इससे हम लोग फॉन्ट साइज से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो फॉन्ट टैग हम लोग कैसे लगाते हैं एक बार करके देखते हैं हम लोग। तो मैं यहाँ आ जाता हूँ, यहाँ पे हम लोग टाइटल में लिख देते हैं फॉन्ट टैग, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग बॉडी टैग के अंदर कुछ पैराग्राफ ले लेते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर पी टैग ले लिया और मैं यहाँ पर फॉन्ट लगाना चाहता हूँ, फॉन्ट जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इंस्टीट्यूट का नाम, Lal Bahadur Shastri training institute, right. यहाँ पर मैं फॉन्ट क्लोज करूँगा और यहाँ पर मैं पी टैग को भी क्लोज करूँगा, राइट। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, सपोज मैंने इसको लिखा है तीन बार और तीनों में अलग-अलग फॉन्ट दूंगा मैं, फिर कंपेयर करेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद में हम लोग यहाँ पर कुछ और लिखते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने पैराग्राफ टैग लिख लिया। एक टैग होता है स्ट्रॉन्ग टैग, जिसको हम लोग बोल्ड के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग टैग, ठीक है। आप स्ट्रॉन्ग टैग और बोल्ड टैग दोनों यूज़ कर सकते हैं। तो स्ट्रॉन्ग टैग हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं साथ में। तो जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कोई नोट, और मैंने यहाँ पर इसको स्ट्रॉन्ग को क्लोज कर दिया, ठीक है। फिर the font element element the font element is not supported in HTML5, use CSS, use CSS instead. यहाँ पर हमने पैराग्राफ क्लोज कर दिया, यहाँ पर मैंने बॉडी क्लोज कर दी और यहाँ पर मैंने HTML close कर दिया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हम इस पर जो फर्स्ट पैराग्राफ है उस पर हम लोग फॉन्ट कलर देना चाहते हैं, ठीक है। कलर के साथ साथ हम साइज़ भी देना चाहते हैं। तो सपोज़ मैंने यहाँ पर साइज़ दे दिया, साइज़, और साइज़ मैंने दिया है सपोज़ टू पॉइंट, यहाँ पे साइज़ हमने टू पॉइंट दिया है। कलर हम लोग दे देते हैं सपोज ब्लू, यहाँ पे कलर हम लोग देते हैं ब्लू, राइट। अब इसी तरीके से हम लोग नीचे वाले सेकेंड, अ, पैराग्राफ पर भी हम लोग देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग दे देते हैं सपोज साइज 3, यहाँ पर साइज 3 दे देते हैं और यहाँ पर कलर दे देते हैं रेड, ठीक है। हमने यहाँ पर साइज 3 दे दिया और कलर रेड दे दिया। इसी तरीके से हम लोग यहाँ भी फॉन्ट यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम लोग फेस दे देते हैं और फेस में हम लोग देते हैं वरदाना, ठीक है। फेस में वरदाना दे देते हैं और कलर दे देते हैं, कलर दे देते हैं ग्रीन, राइट। तो अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं, इसको मैं सेव करूँगा फाइल को। मैंने अलग-अलग, अ, फॉन्ट दिया है, अ, अलग-अलग पैराग्राफ पे, ठीक है। तो अब मैं इसे सेव करूँगा, मैं यहाँ पर इसको फाइल 6 के नाम से सेव करूँगा, डॉट एच टी एम एल, और इसको ऑल टाइप कर देंगे। इसे हम लोग यहाँ से रन करेंगे, ठीक है। तो अगर आप देखें मैंने फर्स्ट पे दिया है फॉन्ट साइज 2 और कलर दिया है ब्लू, ठीक है। फिर उसके बाद में हमने दिया है फॉन्ट साइज 3 और कलर दिया है रेड। फिर हमने दिया है फेस वरदाना और फॉन्ट साइज दिया है हमने, इसमें हमने कलर दिया है कलर ग्रीन, ठीक है। तो इसमें आप देख रहे हैं प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें आ रही हैं। और फिर मैंने यहाँ पर नोट पे एक अलग टैग यूज़ किया था जो मैं आपको बताना चाहता था, that was the strong tag, ठीक है। तो अगर आपको इस तरीके से नोट लिखना है, कोई नीचे इंफॉर्मेशन देनी है, तो आप उसे, अ, स्ट्रॉन्ग टैग में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये टैग्स यूज़ करेंगे, राइट। तो यहाँ पर एक टैग का नाम मैं और लिख देता हूँ, that is the strong tag, ठीक है। It is also used to make the text bold, ठीक है। तो आप यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टैग यूज़ कर सकते हैं। अब मैं बात करूँगा कोट टैग की, कोट एलिमेंट की, जो हम क्यू टैग से लगाते हैं। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट टैग है, क्यू टैग, ठीक है। इसको हम लोग कोट एलिमेंट कहते हैं, कोट एलिमेंट, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, एक प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं। तो मैं यहाँ पर एक प्रोग्राम बनाता हूँ। यहाँ पे हम लोग ये पोर्शन कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग क्यू टैग की बात करेंगे, ठीक है। तो क्यू टैग बेसिकली होता क्या है, हम अगर डबल इन्वर्टेड कॉमा या डबल कोट लगाना होता है तो क्यू टैग का यूज़ करते हैं। तो जैसे कि सपोज अगर हमें यहाँ पर मैंने कोई भी पैराग्राफ ले लिया, ठीक है, जैसे W W F W W F goal is to, अब यहाँ पे देखिए मैंने इसको डबल कोट के अंदर डाल दिया, build a future, future where people, where people live in harmony with nature, with nature. मैंने यहाँ पर डबल कोट को क्लोज कर दिया और मैंने फिर यहाँ पर बॉडी टैग क्लोज किया और यहाँ पर H T M L tag close किया, ठीक है। और फिर यहाँ पर हमने पैराग्राफ को क्लोज कर दिया, we hope they succeed, right. इसको हम लोग सेव करेंगे, तो यहाँ पर मैंने इसको सेव कर दिया है। इसको हम लोग file seven dot H T M L, file seven dot H T M L के नाम से सेव कर देते हैं। ऑल फाइल, इसको हम लोग रन करके देखते हैं क्या डबल कोट हमारे टेक्स्ट पे लगा है कि नहीं लगा है। तो ये हमारी सेवन वाली फाइल है जी बिल्कुल। अगर आप इसको ध्यान से देखिए तो ये यहाँ तक ऐसे है और फिर यहाँ से मैंने क्यू टैग लगाया था ना, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है। तो अगर आपको कोई भी कंटेंट ऐसा लिखना है जिस पे डबल इन्वर्टेड कॉमा आपको चाहिए वेब पेज के अंदर, तो आप क्यू टैग लगा सकते हैं, ठीक है। आपको क्यू टैग स्टार्ट करना है और फिर जब वो टेक्स्ट कंप्लीट हो जाएगा तो आपको क्यू टैग को क्लोज करना है, राइट। तो ये एक इम्पॉर्टेंट टैग है जो आप यहाँ पर, अ, यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में अब हम लोग, अ, बात करेंगे सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट टैग की। हम लोग बात करेंगे सबस्क्रिप्ट टैग की, तो उसके लिए हमें यूज़ करना है एस यू बी टैग, ठीक है। ये किस लिए यूज़ किया जाता है? सबस्क्रिप्ट के लिए, सबस्क्रिप्ट टैग कहते हैं इसको। और अगर हमें सुपरस्क्रिप्ट लगाना है तो सिंपल है, हमें एस यू पी लगाना है, ठीक है। ये सुपरस्क्रिप्ट टैग होता है, सुपरस्क्रिप्ट टैग, ठीक है। तो हम, अ, सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट टैग लगा सकते हैं। सुपरस्क्रिप्ट टैग क्या होता है? जो बेस लाइन के ऊपर होता है, और सबस्क्रिप्ट टैग क्या होता है? जो बेस लाइन के नीचे होता है, ठीक है। तो जैसे कि सपोज अगर मैं आ, एक फ़ाइल बनाऊं और उसमें मैं इसको लिखूं, या ऐसा करते हैं इसी में मैं लिख देता हूँ सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट। पहले हम लोग करते हैं सुपरस्क्रिप्ट is as follows. ठीक है, तो जैसे सपोज हमें लिखना है ई, एक फॉर्मूला लिखते हैं E इक्वल टू, ठीक है, हम लोग लिखते हैं E equal to M C square. तो स्क्वायर को हम लोग क्या करते हैं, एस यू पी टैग के अंदर रखते हैं, स्क्वायर मतलब टू, और एस यू पी को क्लोज कर देते हैं। ठीक है, और इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर एक और पैराग्राफ बनाएंगे। ठीक है, ये होगा सबस्क्रिप्ट के बारे में। सबस्क्रिप्ट इज एज फॉलोज। तो यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं एच टू ओ, तो टू हमें नीचे चाहिए ना, तो यहाँ पर हम एस यू बी लिख सकते हैं, एस यू बी लिख सकते हैं और एस यू बी को क्लोज कर सकते हैं और ओ लिख सकते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसको मैंने कंट्रोल एस कर दिया, ये सेव हो गया और इसे हम लोग यहाँ पर रन करेंगे फाइल को, लास्ट वाली फाइल थी हमारी, और मैं इसको रिफ्रेश करूँगा। तो आप देखिए E equal to M C square दिखा रहा है ना, जो टू है टू सी के ऊपर है, तो इसको कहते हैं सुपरस्क्रिप्ट। और यहाँ पर एच टू ओ, टू क्या है, एच के नीचे है, मतलब बेस लाइन के नीचे है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे सबस्क्रिप्ट। ठीक है, तो यहाँ पर आप सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट ये दोनों चीजें यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं, राइट।
अब इसके बाद में एक और टैग हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट के बाद में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टैग है, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट। एक और टैग है जो आजकल यूज़ किया जाता है, that is the big tag. ठीक है, ये बिग एलिमेंट इसको कहते हैं और ये क्या करता है, makes the text font size one size bigger. ठीक है, for example from the small, medium और from large to X large up to the browser's maximum font size. ठीक है, तो अगर आपने बिग फॉन्ट लगा दिया ना तो वो एक पॉइंट बड़ा हो जाता है, राइट। तो इसके लिए ये फॉन्ट कौन सा है, this is the big font, this is the big font. ठीक है, it is used to make the size, size bigger, bigger to one point. ठीक है ना, वन पॉइंट से क्या करता है, साइज को बिग कर देता है। तो बिग फॉन्ट हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको एक छोटे से प्रोग्राम से ही समझते हैं हम लोग। तो मैंने इस पोर्शन को कॉपी कर लिया और मैं यहाँ पर एक न्यू फाइल बना लेता हूँ और यहाँ पर हम लोग बिग टैग के बारे में समझेंगे। तो यहाँ पर मैं बिग टैग लिख देता हूँ। सबसे पहले हमें लैंग्वेज पे जाना है और इसे एच टी एम एल सेलेक्ट करना है, दिस वन। अब हम लोग इसको यूज़ कर लेते हैं। हमेशा आप इसको एच टी एम एल पहले, अ, सेलेक्ट कर लिया करिएगा, क्योंकि आपको फिर उसके कोरिस्पॉन्डिंग टैग्स ये अवेलेबल करा देगा। ठीक है, तो हम लोग आ जाते हैं बॉडी टैग के अंदर। मैं यहाँ पर पहले एक नॉर्मल, अ, लाइन लिखता हूँ पैराग्राफ के अंदर, दिस इज या this text is normal, this text is normal. यहाँ पर हम लोग पैराग्राफ लगा देते हैं और फिर हम एक पैराग्राफ बनाते हैं, ठीक है, और इसमें लगा देते हैं बिग, बिग टैग। सॉरी, यहाँ पे हमें ये पैराग्राफ स्टार्ट करना है और यहाँ पर मैंने लगा दिया बिग टैग और यहाँ पे हमने लिख दिया दिस टेक्स्ट इज बिगर।
राइट। और फिर यहाँ पर हम बिग टैग को, बिग टैग को क्लोज करेंगे और फिर हम यहाँ पर पैराग्राफ टैग को भी क्लोज करेंगे। ओके, फिर यहाँ पर हम एक और नीचे पैराग्राफ टैग लगा देते हैं। यहाँ पर हम लोग स्ट्रॉन्ग टैग सीख चुके हैं, तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टैग लगा दीजिए। यहाँ पे लिख दीजिए नोट, ठीक है, स्ट्रॉन्ग टैग को क्लोज कर दीजिए और यहाँ पे हम एक नोट लगा देते हैं, the big element, the big element is, is not supported in HTML5, not supported in HTML5। यहाँ पर हम पी टैग को क्लोज कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम बॉडी टैग लगा देते हैं और यहाँ पर HTML tag लगा देते हैं, ठीक है। तो अब इसे एक बार हम लोग रन करके चेक करेंगे। मैं इसको सेव कर लेता हूँ फाइल को, इसको फाइल 8 के नाम से सेव कर देते हैं, फाइल eight dot H T M L. इसे रन करेंगे, फाइन। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये तो हमारा नॉर्मल टेक्स्ट था और आप देखेंगे ये उससे साइज में थोड़ा बड़ा है, ठीक है। तो, अ, it means हम बिग, अ, टैग लगा करके कोई भी टेक्स्ट जो नॉर्मल साइज है उससे हम एक पॉइंट बड़ा कर सकते हैं। तो जब भी आपको इसकी रिक्वायरमेंट हो आप इस टैग को यूज़ कर सकते हैं। तो एच टी एम एल फाइव में ये सपोर्टेड है, मैंने नोट में लिख दिया है, कोई इशू नहीं है, लेकिन ये एच टी एम एल फाइव में सपोर्टेड है, नो प्रॉब्लम, राइट। तो आज के लेसन्स में हमने ये सारे टैग्स, अ, डिस्कस किए हैं। आपको इन सारे टैग्स की प्रैक्टिस करनी है। These are very important from the examination point of view. तो आपको इन सारे टैग्स की प्रॉपर प्रैक्टिस करनी है, राइट। तो आज के इस लेसन में हम लोग इतना ही रखेंगे। अ, मिलते हैं कल एक नए लेसन में। So thank you so much for watching this lesson. Thank you.